Hi guys, welcome back to my channel. आज हम लोग बहुत ही टेस्टी और crispy kanda bhajiya बनाने वाले हैं और साथ ही हमने इसके falooda भी बनाए हैं। इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोड है, आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाकर चेकआउट कर सकते हैं। सो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम प्याज ली है, उसे हमने बारीक कट कर लिया है और हाथों से थोड़ा रगड़ लिया है ताकि वो खुली खुली हो जाए। 250 ग्राम हमने besan लिया है। हाफ कप धनिया लिया हमने बारीक कटा हुआ। छः से आठ हरी मिर्च ली है बारीक कटी हुई। करी पत्ते लिए हमने पाँच से छः बारीक कटे हुए। अजवाइन लिए हमने हाफ टेबल स्पून। मिर्ची पाउडर वन टेबल स्पून, नमक one tablespoon, half tablespoon हल्दी, वन टेबल स्पून ज़ीरा, वन एंड हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर और सोडा लिया हमने खाता सोडा, इसे हम सोडा भी कहते हैं। पानी लिया है। अब हम प्याज में besan ऐड करेंगे। अजवाइन को हमें हाथ से थोड़ा क्रश कर लेना है। अब हम उसमें मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे, धनिया पाउडर, ज़ीरा, baking soda. हमें बेकिंग पाउडर नहीं baking soda लेना है। नमक और हल्दी, इसे मिक्स करेंगे। हरी मिर्च ऐड करेंगे। आप चाहे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं हरी मिर्च। हरा धनिया ऐड करेंगे। अब उसे मिला लेंगे। पानी ऐड करेंगे। हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। बैटर बना लेना है, उसमें कोई लम्स नहीं रहना चाहिए, इसलिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे।
बैटर थोड़ा पतला लग रहा था, इसलिए हमने उसमें थोड़ा besan ऐड किया है। देखिए हमारा बैटर रेडी हो चुका है। अब चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें ऑयल ऐड किया है। ऑयल को गर्म होने देना है। अब हमें हाथ में थोड़ा थोड़ा बैटर लेना है और इसे डालते जाना है कढ़ाई में, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। अब हम इसे पलटा देंगे और दूसरे साइड से भी फ्राई होने देंगे।
देखिए भजिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। हम सेम प्रोसेस से अपनी दूसरी बैच भी फ्राई कर लेंगे। इसे भी पलट देंगे। देखिए हमारे भजिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। देखिए हमारे बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी भजिए रेडी है। ये भजिए बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी होते हैं और बहुत ही कम टाइम में बन जाते हैं। आप भी इसे ट्राई कीजिएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आए, मेक श्योर आप, आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।